इस डो दो इस डिजिए अधिया होगा हमें कि एक आइसोसकेलिस ट्रहंगल है यह तो यहां पर एसी और बीसी इक्वल होगे और एक यह वाले साइड और यह वाले साइड इक्वल होगी और एक और कंडिशन दे दी गई है कि A B का जो square होगा वो equal है 2 A C square के हमें प्रूफ क्या करना है प्रूफ करना है कि ABC जो ही ये triangle है ये एक right triangle है यानि कि ये 90 degree का angle है अभी हमें पता नहीं है कि ये 90 degree का angle है या नहीं है लेकिन हमें ये proof करना है हमें ये proof कैसे कर पाएंगे हमें एक चीज तो पता है कि AB square to AC square के equal है इसे हम split करके लिख देंगे that is AB square equal AC square plus AC square next हमें एक चीज़ और पता है कि if यहाँ पर given है कि AC जो है वो BC के equal है तो हम एक AC के जगह यहाँ पर BC लिख देंगे तो यह आ जाएगा AB square equal AC square plus BC square so अगर आप इस relation को देखें कि एक relation आया है तो इसमें AB जो है यानि कि इसका square equal है this square plus this side square so इसका मतलब यह जो है यहाँ पर triangle यह right angle triangle होगा क्योंकि यहाँ पर एक side का square बाकी की दो sides के square के sum के equal है और ऐसा सिर्फ right angle triangle में ही possible हो पाता है